हेलो दोस्तों, मैं विवेक कुमार आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने how to learn channel पर। जैसा कि आप देख रहे थे, मैंने आपको परसेंटेज के बारे में पूरा बता दिया, उसमें हमने तीन वीडियोस बनाए थे, उसको आपने अगर अच्छे से समझ लिया है तो आज यहाँ पर हम आपको बताने वाले हैं simple interest, जो कि उसी से कहीं ना कहीं रिलेट करता है। आपको यहाँ पर परसेंटेज वैल्यू मिलेंगी, आपको प्रिंसिपल मिलेगा, वो सारी चीज़ें यहाँ पे आपको निकालनी पड़ेंगी और ये वन बाई वन ये सीरीज आपकी चलती ही रहेगी, ठीक है। और आने वाले टाइम पे आप देख रहे हो, I think UP exam आने ही वाला है, तो आप लोग ना प्रिपरेशन में पूरी तरीके से लग जाइए। हम भी आपकी पूरी प्रिपरेशन कराने के लिए पूरी तरीके से तत्पर हैं, पूरा तरीके से सारे टॉपिक यहाँ पर कराएंगे, ठीक है। पहले मैं मैथ्स पूरा ख़त्म करूँगा, उसके बाद हम रीजनिंग को वहाँ पर ख़त्म करेंगे। <clears throat> तो ये ट्वेंटी क्वेश्चन जो मैथ्स के आते हैं, इन ट्वेंटी क्वेश्चन को आप पूरा पूरा आप यहाँ पर करेंगे तो मतलब एक क्वेश्चन का दो नंबर है तो चालीस नंबर आप पक्के करिए। चालीस का प्लान करके चलोगे तब जाके ये आपका पैंतीस छत्तीस नंबर वहाँ पर बनेगा। अगर पैंतीस छत्तीस ये नंबर आपके वहाँ पर नहीं आते हैं ना, तो फिर आप यहाँ पर कहीं ना कहीं उतना ज़्यादा अच्छा करके नहीं आए। चालीस में से अगर छत्तीस भी मैथ्स में नहीं आते हैं तो बेकार है, क्योंकि सभी का जो फंसता है वो जीके ही फंसता है। जीके में जाके जीके और करंट अफेयर्स है, उसमें किसी को पता नहीं होता है कब कहाँ कौन सी चीज़ पूछेगा। बट आपका मैथ्स और रीजनिंग में तो कहीं ना कहीं फिक्स है ना कि simple interest से पूछेगा, तो simple interest को पूरा घोल के पी जाओ, पूरा समझ लो। बेसिक अगर चीज़ें समझ आ गई तो कोई भी क्वेश्चन पूछो, ठीक है। परसेंटेज में क्या ही क्वेश्चन पूछेगा भाई, नंबर ऑफ कंडीशन ही तो चेंज करेगा, परसेंटेज तो वही है। तो परसेंटेज को आपने बेसिक अच्छे से समझ लिया तो उसकी कंडीशन को वहाँ पर आप देख लो कि कौन कौन कंडीशन आएंगी। क्लियर है बात इतनी? तो इनको बहुत अच्छे से यहाँ पर समझो। रेलवे का एग्जाम चल रहा है, रेलवे वाले एग्जाम में भी आएगा, तो कहीं ना कहीं चीज़ें तो यही पूछी जा रही हैं। आप एक टॉपिक पढ़ो, यही एक टॉपिक कई सारे एग्जाम में यूज कर पाओगे। ऐसा तो है नहीं कि एसएससी कुछ और अलग पूछता है, एसएससी simple interest नहीं पूछता, वो कुछ और पूछता है। भाई एसएससी भी simple interest पूछता है, BANK भी simple interest पूछता है, और भी स्टेट लेवल के जितने एग्जाम हर कोई पूछता है simple interest. तो simple interest को एक बार बेसिक बहुत अच्छे से पढ़ो और समझो, और फिर आगे कोई भी एग्जाम दो, उसमें किसी को कोई प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए, ठीक है। तो चलिए यहाँ पर सबसे पहले हम इसका बेसिक यहाँ पे समझ लेते हैं किस तरीके से simple interest वर्क करता है। तो simple interest होता क्या है? simple interest का मतलब होता है एसआई, ठीक है। और इसका जो फॉर्मूला होता है एसआई का, वो होता है P R T upon hundred. अब यहाँ पे हम बात कर लें पी, पी क्या होता है? पी इज इक्वल टू होगा आपका यहाँ पर प्रिंसिपल, ठीक है, जिसको हम बोलते हैं हिंदी में मूलधन। फिर आपका यहाँ पर आएगा आर, आर का मतलब होता है यहाँ पर रेट, और हिंदी में इसको बोलते हैं दर, इस दर से। और यहाँ पर आएगा टी, टी का मतलब है यहाँ पर टाइम, जो कि समय आपको दिया रहेगा। और एस I, S I का मतलब है simple interest, एस आई का मतलब है simple interest.
जिसको हिंदी में कहते हैं साधारण ब्याज, जो कि यहाँ पर आपको लिखा मिला। I hope इतनी बात बहुत अच्छे से क्लियर है, इतने में किसी को कोई डाउट नहीं होगा कि हम कहाँ पे क्या कर रहे हैं। इन चीज़ों को समझना है, पूरा आपका जो simple interest है वो फिनिश हो जाना है। आपको बस इस फॉर्मूले को यहाँ पर याद रखना है कि ये फॉर्मूला क्या है, ठीक है। अब देखो कभी-कभी होता है फॉर्मूला, जैसे मान लेते हैं कि पाँच हज़ार रुपये है प्रिंसिपल, ट्वेंटी फाइव परसेंट रेट है और चार साल के लिए पूछा गया, तो पूछेगा simple interest कितना होगा। तो देखो यहाँ पर हम फॉर्मूला ना भी रखें तब भी हमारा आंसर आएगा। कैसे, ट्वेंटी फाइव परसेंट होता वन बाई फोर, तो वन बाई फोर इसका करेंगे तो ये कितना बनेगा, इसको हम करेंगे तो बारह पचास हो जाएगा, ठीक है। बारह सौ पचास करके यहाँ पर कितना चार से मल्टीप्लाई है, तो हम यहाँ पर क्या करेंगे, बारह पचास, एक साल में बारह सौ पचास रुपये मिलेगा, इंटू चार साल है तो कितना मिल जाएगा, टोटल हमको पाँच हज़ार रुपये मिल जाएगा, यानी पाँच हज़ार पे पाँच हज़ार मिल रहा है। एक तो तरीका ये है। दूसरा तरीका यहाँ पर ये है कि जो आपका रेट और टाइम है ना, ट्वेंटी फाइव परसेंट रेट है इंटू फोर है, ट्वेंटी फाइव फोर जा कितना होता है, हंड्रेड होता है, दैट मीन्स ये आपका हंड्रेड परसेंट बनेगा। तो पाँच हज़ार का हंड्रेड परसेंट कितना बनेगा, पाँच हज़ार ही बनेगा, पाँच हज़ार आपका यहाँ पर इंटरेस्ट हो जाएगा, मतलब पाँच हज़ार वाली वैल्यू कितनी हो जाएगी, दस हज़ार। अब यहाँ पे कभी कभी तो यही होता है कि सिर्फ ऐसा ही पूछता है, कभी कभी पूछता है अमाउंट, तो अमाउंट ए, ठीक है, इसको भी यहाँ पर समझो। अमाउंट का मतलब यहाँ पर क्या होता है, अमाउंट का मतलब होता है मिश्रधन, ठीक है, और मिश्रधन मतलब कहलाता है आपका, अगर हम इसको बोलें मूलधन प्लस साधारण ब्याज। तो मूलधन और साधारण ब्याज से मिल करके आपका बनता है मिश्रधन, मींस simple interest प्लस जो आपका एस आई हो, प्रिंसिपल होगा वो आपका अमाउंट बनेगा। तो क्वेश्चन पूछा जाता है कभी-कभी कि इंटरेस्ट कितना होगा, तो इंटरेस्ट आपको पाँच हज़ार मिलेगा। अमाउंट कितना होगा तो आपको क्या करना पड़ेगा, ये पाँच हज़ार इंटरेस्ट प्लस आपका जो प्रिंसिपल पाँच है, तो आपको आंसर यहाँ पर करना पड़ेगा कितना, टेन थाउजेंड। क्लियर है इतनी बात? आई होप इतनी बहुत अच्छे से बात क्लियर होगी। चलिए अब यहाँ पर एग्जाम्पल समझ लेते हैं। एग्जाम्पल मैं यहाँ पर बता रहा हूँ, चार एग्जाम्पल यहाँ पर लेंगे, चारों में चारों चीज़ें यहाँ पर पूछ लेंगे, समझ लेंगे। यहाँ पर किसी को बिल्कुल भी डाउट बिल्कुल नहीं होना चाहिए, ठीक है। पहला नंबर, फर्स्ट नंबर में देखो यहाँ पर हम ले लेते हैं सेकंड, थर्ड और यहाँ पे का फोर। मैं यहाँ पे लेता हूँ पी, प्रिंसिपल हमने लिया चार हज़ार, आर टेन परसेंट रेट हो गया, टाइम यहाँ पर टू ईयर, और यहाँ पर हमको फाइंड करना है एस आई। एस आई कितना होगा, तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, P R T upon hundred, तो पी कितना है आपका चार हज़ार, आर कितना है दस, टी कितना है दो, अपॉन में यहाँ पर हंड्रेड आ जाएगा और यहाँ पर ये का एस आई आ जाएगा, ये मल्टीपल यहाँ पर डिवाइड हो जाएगा, तो forty into ten, four hundred into two, answer आपको यहाँ पर मिलेगा कितना, एट हंड्रेड। तो इस क्वेश्चन का आंसर कितना हो जाएगा, एस आई आपका कितना आएगा, चार हज़ार रुपये आपका मूलधन है, दस परसेंट रेट के हिसाब से दो साल में आठ सौ रुपये मिलेगा। इतनी बात बहुत अच्छे से क्लियर हो गई होगी।
अब देखो यहीं पे हम क्या करते हैं, यहाँ पर हम P is equal to question mark, अगर आपको प्रिंसिपल फाइंड करना हो, रेट आपको गिवन हो टेन परसेंट, टाइम आपको गिवन है टू ईयर, ये परसेंट कर देते हैं टू ईयर, और यहाँ पे आपको एस आई आपको गिवन है कितना, आठ सौ रुपये। अब आपको प्रिंसिपल निकालना है तो क्या करेंगे, यहाँ पर पी तो हमको नहीं पता, पी इंटू आर, आर कितना है टेन इंटू टी, टाइम कितना है टू, अपॉन हंड्रेड होता है ये फॉर्मूला, इज इक्वल टू हमारा एस आई आता है, तो एस आई कितना गिवन है एट हंड्रेड। अब देखो यहाँ पर अगर हम पी की बात करेंगे तो पी इज इक्वल टू क्या होगा, जो आपका डिवाइड में है वो मल्टीपल में जाएगा और ऊपर जो यार मल्टीपल में वो डिवाइड में चला जाएगा। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा एट हंड्रेड इंटू हंड्रेड अपॉन में आएगा टेन इंटू टू। तो टेन इंटू टू यहाँ पर हम क्या करेंगे, टेन से हम डिवाइड करेंगे तो एक जीरो चला जाएगा और टू से डिवाइड करेंगे तो ये फोर्टी हो जाएगा। फोर्टी इंटू हंड्रेड कराओगे तो आंसर आपको यहाँ पर कितना मिल जाएगा, आंसर आएगा आपका फोर थाउजेंड। तो यहाँ से पी की वैल्यू आ गई कितनी, प्रिंसिपल, प्रिंसिपल आपको यहाँ मिल जाएगा चार हज़ार। दूसरा यहाँ पर मैं लेता हूँ, अगर मैं यहाँ पर पी आपको पता है पी चार हज़ार है, आर यहाँ पर अगर आपको फाइंड करना हो, टी आपको गिवन है टू ईयर और एस आई आपको यहाँ पर गिवन है एट हंड्रेड। बड़े ध्यान से समझिए। तो देखो पी है आपका कितना फोर थाउजेंड, आर हमको निकालना है तो इंटू यहाँ पर हो जाएगा, आर पता नहीं है, टी हमारा टू है, अपॉन हंड्रेड आ जाएगा और एस आई आपको गिवन है कितना एट हंड्रेड। तो यहाँ पर आर की वैल्यू कितनी हो जाएगी, R is equal to hundred का मल्टीप्लाई हो जाएगा एट हंड्रेड इंटू हंड्रेड अपॉन में कितना आ जाएगा फोर थाउजेंड इंटू टू। तो देखो दो जीरो से दो जीरो ये आपके कैंसिल हो जाएंगे, एट से डिवाइड इसको करेंगे एट फाइव जा फोर्टी और फाइव टू जा टेन, टेन से हंड्रेड को डिवाइड करेंगे तो आंसर कितना आ जाएगा टेन परसेंट। तो आर आपका कितना आ गया यहाँ पर हो जाएगा R equal to ten percent. Clear है बात और बहुत अच्छे से। दूसरा हमको यहाँ पर अगर टाइम निकालना होगा तो भी देखो यही चीज़ यही फॉर्मूला हर जगह पे लगेगा। पी इज इक्वल टू आपका है फोर थाउजेंड, आर यहाँ पर हो गया टेन परसेंट, टी यहाँ पर हमको निकालना है और ऐसा ही आपको यहाँ पर गिवन होगा एट हंड्रेड। तो पी यहाँ पर हो जाएगा कितना four thousand into R ten percent into time T पता नहीं है, डिवाइड में हंड्रेड, यही फाइंड आउट करना था। और ये आपका यहाँ पर कितना है एट हंड्रेड। तो यहाँ से टी की वैल्यू फाइंड आउट करेंगे, टी इज इक्वल टू कितना हो जाएगा एट हंड्रेड इंटू हंड्रेड अपॉन में आ जाएगा four hundred into sorry four thousand into ten. तो देखो यहाँ पर आपका दो जीरो दो जीरो ये कैंसिल हो गए। अब इन दो जीरो से कैंसिल होने के लिए क्या होगा, एक जीरो ये कैंसिल हो जाएगा, एक जीरो ये कैंसिल हो जाएगा, तो आपका बचा कितना एट बाई फोर। तो टी की वैल्यू यहाँ पर आएगी, फोर से एट को डिवाइड करेंगे टी की वैल्यू कितनी आएगी यहाँ से टू, तो टाइम यहाँ पे टू। तो आपने देख लिया होगा चार के चारों मैंने यहाँ पर चीज़ें समझा दी हैं। अगर आपको यहाँ पर एस आई निकालना होगा तो फॉर्मूला यही यूज होगा, ठीक है। प्रिंसिपल पता होगा, बाकी प्रिंसिपल आपको फाइंड करना, बाकी चीज़ें यहाँ पर आपको गिवन होंगी तो भी यही फॉर्मूले से निकालेंगे। हर चीज़ को हम इसी तरीके से निकालेंगे। I hope इतनी बात क्लियर है। अगर ये आपने अच्छे से यहाँ पर समझ लिया है ना, तो अब यहाँ पर चलते हैं फर्स्ट नंबर इस, इनका एग्जाम्पल देखते हैं। देखो यहाँ पर दिया गया है यदि एक निश्चित राशि पर 10 परसेंट की रेट से तीन वर्ष के लिए साधारण ब्याज अपने मूलधन से इतने रुपए कम है तो मूलधन ज्ञात कीजिए। तो देखो यहाँ पर आपको करना क्या है, आपको यहाँ पर देखो क्या प्रिंसिपल आपको पता करना है, ठीक है। अब देखो यहाँ पर आप फॉर्मूला लगाओगे बट यहाँ पर जो आपका प्रिंसिपल है वो नहीं गिवन है, यहाँ पर उससे इतना कम है तो यहाँ पर कहीं ना कहीं आपको कुछ लेट करना पड़ेगा। या दूसरा तरीका देखो यहाँ पर अच्छे से समझना, यहाँ पर मैं क्या करूँगा, यहाँ पर मैं चीज़ों को मान लेता हूँ, मानने में भी कोई आपकी यहाँ पर बुराई नहीं है और देखो बहुत आसान तरीके से आएगा। यहाँ पर कहने का मतलब है कि हम यहाँ पर अप्रोच पे काम करेंगे कि अगर ये अप्रोच यहाँ पर हम यूज करते हैं तो मेरा आंसर क्या आएगा। बहुत आसान तरीका है, ध्यान से समझना। मैं मान लेता हूँ कि आपका जो प्रिंसिपल है वो सौ रुपये है, ठीक है, टेन परसेंट की रेट है तो तीन वर्ष के लिए जो आपका simple interest होगा तो वो कितना बनेगा, तो simple interest निकालने जाओगे, पी इतना है, आर आपको यहाँ पर टेन परसेंट दिया गया, टाइम आपको थ्री दिया गया है, ठीक है। तो क्या करोगे, hundred into ten into three upon में हंड्रेड आएगा, कैंसिल हो जाएगा, टेन थ्री जा थर्टी आएगा कि नहीं आएगा, यहाँ भी ये बात क्लियर है। तो देखो यहाँ पर आपका जो प्रिंसिपल है वो आपने हंड्रेड लेट किया और जो आपका एस आई है वो आपका कितना आया, थर्टी आया। तो वही चीज़ बोल रहा है, if the S I on a certain sum for money for three years at the rate of ten percent less than, अब जो लेस देन है एस आई वो किससे लेस देन है, प्रिंसिपल से है। तो देखो एस आई अगर मेरे अकॉर्डिंग यहाँ पर देखें तो मेरे अकॉर्डिंग एस आई यहाँ पर कितना लेस देन है, सेवेंटी लेस देन है प्रिंसिपल से, twenty one hundred less than its principal, principal से ट्वेंटी वन हंड्रेड, मेरे अकॉर्डिंग कितना कम है, सेवेंटी, सेवेंटी वाली वैल्यू क्वेश्चन पे गिवन है कितना, सेवन हंड्रेड, तो हंड्रेड वाली वैल्यू एक्चुअल में प्रिंसिपल कितना होगा, तो हंड्रेड वाली वैल्यू यहाँ से फाइंड आउट कर लो, हंड्रेड वाली वैल्यू यहाँ से फाइंड आउट करेंगे तो ये कितना बनता है, सेवन थ्री या ट्वेंटी वन, तो यहाँ पर ये आपका बनेगा जीरो कट जाएगा, थर्टी बनेगा, थर्टी इंटू हंड्रेड कराओगे तो आंसर कितना आ जाएगा, थ्री थाउजेंड। तो यही आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। तो प्रिंसिपल पूछा था उसने, मूलधन पूछा था, मूलधन कितना होगा, तीन हज़ार रुपये आ जाएगा, क्योंकि हमने यहाँ पर जो प्रिंसिपल मूलधन लिया था वो लिया कितना था, सौ लिया था, सौ की वैल्यू यहाँ पर तीन हज़ार हो गई। क्लियर है बात अच्छे से कि नहीं है? तो ये इतना देखो आसान तरीके से वही चीज़ हमने यहाँ पर निकाली। एज इट इज़ देखो एक और क्वेश्चन है, ध्यान से समझना, यहाँ पर मैं पूरा निकालने नहीं जाऊँगा, सिर्फ और सिर्फ मैं यहाँ पर प्रिंसिपल और एस आई यहाँ पर लिखता हूँ। फोर ईयर के लिए ट्वेल्व पॉइंट फाइव परसेंट की रेट से आपका जो आएगा, तो अगर प्रिंसिपल यहाँ पर हंड्रेड है और ट्वेल्व पॉइंट फाइव परसेंट की रेट है और फोर ईयर के लिए है, तो यहाँ पर आपका कितना हो जाएगा, फिफ्टी, साढ़े बारह परसेंट चार साल के लिए एस आई कितना बनेगा, पचास रुपये बनेगा। अब हम यहाँ पर देखेंगे मेरे अकॉर्डिंग ये कितना कम है, मेरे अकॉर्डिंग अगर हम यहाँ पे देखें ये कितना कम है, फिफ्टी। क्वेश्चन के अकॉर्डिंग कितना कम बता रहे हैं, इतना रुपए कम है, तो fifty is equal to forty four hundred है। हंड्रेड की वैल्यू यहाँ पर हम निकालेंगे तो हंड्रेड की वैल्यू कितनी आएगी, फिफ्टी का डबल हंड्रेड है तो फोर्टी फोर का डबल कितना हो जाएगा, एट्टी एट हंड्रेड। यही आपका यहाँ पर आंसर हो जाएगा, जो कि ऑप्शन नंबर वन करेक्ट होगा। I hope बहुत अच्छे से बात क्लियर है, इसमें किसी को डाउट नहीं होना चाहिए जरा सा भी, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, यदि एक निश्चित धनराशि चार वर्ष तीन माह के लिए साढ़े अठारह से एक बटे तीन परसेंट प्रतिवर्ष ब्याज की दर से साधारण ब्याज इतना है, तो यहाँ पर पूछ रहा मूलधन ज्ञात कीजिए, ठीक है। अब देखो एक चीज़ यहाँ पर जो आपको वैल्यू दी गई है, ये जो फ्रैक्शन वैल्यू आपको गिवन है, इस फ्रैक्शन वैल्यू को यहाँ पर क्या कीजिएगा, इसको सॉल्व कर लीजिए। दोनों ही फ्रैक्शन वैल्यू एक्चुअली हैं, फोर ईयर थ्री मंथ्स और आपका eighteen one by three percent, तो रेट और ये दोनों हैं। अब देखो फोर ईयर थ्री मंथ्स को कैसे लिख सकते हैं, फोर थ्री बाई ट्वेल्व, ठीक, out of three months out of twelve, तो एक्चुअली ये क्या बनेगा, four right one by four, तो इसको हम क्या लिख सकते हैं, सेवनटीन बाई फोर, ठीक है। तो ये आपका क्या हो गया टाइम, तो इसको हम पूरा यहाँ पर इरेज करके यहाँ पर हम लिखते हैं time, T is equal to कितना आ गया सेवनटीन बाई फोर। फिर इसको सॉल्व करें, एटीन थ्री जा फिफ्टी फोर और वन फिफ्टी फाइव, तो आर यहाँ पर हो गया आपका फिफ्टी फाइव अपॉन थ्री, ठीक है। ऐसा ही आपको गिवन है और आपसे मूलधन पूछ रहा है, तो देखो पी आपको यहाँ पर पूछ रहा है, पी हमको यहाँ पर नहीं पता है, और यहाँ पर आपका जो एस आई है ये भी आपको गिवन है कितना, सेवन फोर एट जीरो। तो अभी हमने जस्ट पहले बताया था, उसी तरीके से यहाँ पर हम रखेंगे, तो क्या रखेंगे, प्रिंसिपल पी हमको पता नहीं है, इंटू आर कितना है, आर आपका है fifty five upon three into rate कितना, टाइम कितना है सेवनटीन अपॉन, इसको पूरा होल डिवाइड कर लेते हैं, इंटू यहाँ भी आ जाएगा सेवनटीन बाई फोर और इज इक्वल्स टू, अब देखो इंटू नीचे क्या होता है फॉर्मूले में हंड्रेड होता है, हंड्रेड और करेंगे इज इक्वल टू हमारा कितना है सेवन फोर एट जीरो। तो ये वैल्यू हमने रख ली यहाँ पर। अब यहाँ से हम पी फाइंड आउट करेंगे तो पी इज इक्वल क्या होगा seven four eight zero into hundred into three into four, upon में आपके पास आ जाएगा फिफ्टी फाइव इंटू सेवनटीन। तो सेवनटीन से इसको हम डिवाइड करेंगे, एक बार देखते हैं डिवाइड हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा। अगर हम सेवनटीन से इसको, इसको यहाँ पर डिवाइड अगर हम करेंगे तो कितना आ जाएगा, सेवनटीन फोर जा सिक्सटी एट होता है, ठीक है, सेवनटीन फोर जा सिक्सटी एट, इसको दूसरे कलर से यहाँ पर कर लेते हैं। सेवनटीन से डिवाइड करेंगे, सेवनटीन फोर जा सिक्सटी एट, बचेगा आपके पास कितना सिक्स, अगेन सिक्सटी एट होगा, फोर आ जाएगा, तो ये कितना हो जाएगा फोर फोर्टी, ये आपका पूरा डिवाइड हो गया फोर फोर्टी। अब हम फिफ्टी फाइव है इसको हम इलेवन से डिवाइड कर लें, इलेवन फोर जा फोर्टी फोर, इलेवन फाइव जा फिफ्टी फाइव, और फाइव से यहाँ पर ये कैंसिल हो जाएगा तो ये आ जाएगा आपके पास ट्वेंटी। तो अब आप यहाँ पर देखो forty into twenty into three into four, forty into twenty करोगे एट हंड्रेड आएगा, और ये मल्टीप्लाई होकर कितना हो जाएगा ट्वेल्व, तो ये आपका कितना बन जाएगा पी इज इक्वल टू हो जाएगा eight hundred into three into four twelve, answer आएगा ट्वेल्व एट या नाइन्टी सिक्स हंड्रेड। ये आपका यहाँ प्रिंसिपल हो जाएगा और ऑप्शन नंबर सेकंड यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। क्लियर है, बहुत अच्छे से बात यहाँ पर I hope क्लियर हो गई होगी।
चलिए नेक्स्ट यहाँ पर देखते हैं, नेक्स्ट नंबर आपका है the rate of interest for first three years six percent, for the next four years seven percent, beyond seven years it is seven point five percent per annum. If a boy invest this value for eleven year, find the total interest earn by. तो देखो ये वैल्यू है इलेवन ईयर ईयर के लिए इन्वेस्ट करता है, तो यहाँ पे क्या होगा, सबसे पहले यहाँ पर अट्ठारह हज़ार आठ सौ है, फर्स्ट थ्री ईयर के लिए सिक्स परसेंट होगा, तो यहाँ पर हम क्या निकालेंगे, थ्री इयर्स के लिए निकालेंगे, तो इंटू यहाँ पर आर कितना हो जाएगा सिक्स परसेंट इंटू टाइम कितना होगा थ्री, अपॉन में आ जाएगा हंड्रेड प्लस यही वैल्यू नेक्स्ट फोर ईयर के लिए सेवन परसेंट है, seven percent into four year upon hundred plus. अब देखो टोटल है वो इलेवन ईयर ईयर के लिए किया गया, थ्री ईयर ये यूज कर लिए, फोर थ्री सेवन, सेवन के बाद फोर, फोर ईयर और बचेंगे, तो eighteen eight hundred into rate of interest हो जाएगा seven point five into four year, upon में आपके पास यहाँ पर अगेन यहाँ पे हंड्रेड आ जाएगा। बस अब आप इसको सॉल्व कर लो, जो उसने कंडीशन बोली वहाँ तक पूरा हो गया। यहाँ पे दो जीरो कैंसिल, यहाँ पे ये दो जीरो कैंसिल, यहाँ भी ये दो जीरो कैंसिल। अब आपको यहाँ पर सिर्फ मल्टीप्लाई यहाँ पर करना है, सिक्स थ्री जा एटीन, एटीन एट जा वन फोर्टी फोर, बचेगा फोर्टीन, अगेन आपका one forty four, one forty four और fourteen one fifty eight carry fifteen, eighteen one जा एटीन और फिफ्टीन डबल थ्री, तो ये इतना आएगा प्लस यहाँ पे मल्टीप्लाई है सेवन फोर जा ट्वेंटी एट, तो अब ट्वेंटी एट की आपको टेबल नहीं पता होगी, तो एक चीज़ यहाँ पर हम ये कर सकते हैं, वन एट्टी एट है, one eighty eight into thirty minus two, तब भी तो आपका ये आपका कितना रहेगा ट्वेंटी एट ही रहेगा, तो थ्री का मल्टीप्लाई एक जीरो आ जाएगा। क्लियर है बात? तो मल्टीप्लाई यहाँ पे कर लेते हैं, वन एट्टी एट इंटू आपका थर्टी माइनस टू, तो थर्टी का मल्टीप्लाई करेंगे जीरो आएगा, थ्री एट जा ट्वेंटी फोर, थ्री एट जा ट्वेंटी फोर और कैरी का two twenty six, three one जा थ्री और टू फाइव, माइनस टू करना तो टू एट जा सिक्सटीन, टू एट जा सिक्सटीन वन सेवनटीन, टू वन जा टू और वन थ्री सेवेंटी सिक्स यहाँ पे माइनस हो जाएगा, कितना बचेगा फोर आएगा, थर्टीन से यहाँ पर सेवन जाएगा तो यहाँ पर कितना बचेगा सिक्स बचेगा, यहाँ पर फाइव से थ्री जाएगा टू आएगा और ये five, five two six four, five two six four, ये वैल्यू यहाँ से मिल जाएगी। इतनी बात यहाँ पर अच्छे से क्लियर है। प्लस लास्ट में आपके पास है वन एट्टी एट इंटू, इसको मल्टीप्लाई करोगे कितना आएगा, ये आपका थर्टी आएगा, और थर्टी से अभी अभी हमने मल्टीप्लाई किया था, तो थर्टी से मल्टीप्लाई करने पे मेरी वैल्यू कितनी आ गई थी, आ, इसको मैंने इरेज कर दिया है, चलो अगेन कर लेते हैं, वन एट्टी एट इंटू थर्टी, ठीक है, जीरो आएगा, थ्री सिक्स थ्री एट जा ट्वेंटी फोर, थ्री एट जा ट्वेंटी फोर और टू ट्वेंटी सिक्स और थ्री वन जा three two five six four zero. अब यहाँ पर हम इनको टोटल हम यहाँ पर अगर ऐड करेंगे तो इनको ऐड करने पे देखो मुझे क्या मिलेगा, फोर फोर एट और जीरो एट आएगा, फोर सिक्स टेन और एट एटीन आएगा, कैरी वन हो जाएगा, ठीक है। अच्छा एटीन, हाँ कैरी वन होगा, सिक्स टू एट, एट और थ्री इलेवन और कैरी का one twelve, again carry one five, five ten और थ्री थर्टीन और कैरी का वन फोर्टीन। तो इस तरीके से आंसर आपके पास आएगा one four two double eight. तो ऑप्शन नंबर यहाँ बी करेक्ट हो जाएगा। तो इस क्वेश्चन में क्या था, सिर्फ और सिर्फ कैलकुलेशन थी और यहाँ पे कुछ भी नहीं था। क्लियर इतनी बात। Next, a certain sum is invested at simple interest as at Y percent per annum for three one by two years. Had it been invested at Y plus 4% per annum at simple interest, if would have fetched 4452 more as interest, what is the sum? कहने का मतलब ये है, पहले Y परसेंट पर कोई पैसा इन्वेस्ट किया जा रहा था इतने टाइम के लिए, तो जो भी कुछ इंटरेस्ट आ रहा था, मान लेते हैं इंटरेस्ट आ रहा होगा एक्स रुपीस, बट यदि इसको y प्लस फोर परसेंट पर इन्वेस्ट किया गया होता तो हमको कितना x में चार हजार चार सौ बावन रुपए और एक्स्ट्रा मिलते, ये बात कह रहे हैं। और ये किसकी वजह से मिलते, सिर्फ और सिर्फ इस फोर परसेंट की वजह से मिलते। ये बात यहां पर क्लियर हो रही कि नहीं हो रही? तो पूछ रहा है कि आपका प्रिंसिपल क्या होगा। बस यहीं से आपको क्वेश्चन बहुत बड़ा, इसको कुछ नहीं करना, बहुत इसका हम three point three right one by two year है, इसको भी यूज ना करते हुए देखो डायरेक्ट भी आपका आंसर आता है। वो कैसे यहाँ पर आ जाएगा, बड़े ध्यान से समझना। एक्चुअली ये साढ़े तीन साल में आएगा। देखो जो आपका फोर परसेंट है, फोर परसेंट एक्स्ट्रा इन्वेस्ट किया गया तो फोर परसेंट की वजह से आपको पैसा मिला फोर फोर फाइव टू। अब ये जो फोर फोर फाइव टू मिला होगा वो साढ़े तीन साल में मिला होगा, बोलो तो हम साढ़े तीन साल से डिवाइड कर देंगे तो दैट मीन्स ये आपका कितना बनेगा, थ्री टू जा सिक्स और वन सेवन। तो यहाँ पर क्या करेंगे, सेवन और डिवाइड इंटू आपका ऊपर टू चला जाएगा। ये बात यहाँ पर क्लियर है, इतने में किसी को डाउट नहीं होना चाहिए। तो अब देखो ये थ्री पॉइंट फाइव से डिवाइड कर रहे हैं, टू से डिवाइड करो यही आ जाएगा। सेवन से डिवाइड करो, सेवन से अगर हम इसको यहाँ पर डिवाइड करते हैं तो ये कितना बन जाएगा, सेवन सिक्स जा फोर्टी टू, बचेगा ये आपके पास टू ट्वेंटी फाइव हो जाएगा। फिर यहाँ पर आएगा सेवन थ्री जा ट्वेंटी वन, बचेगा four forty two, seven six जा फोर्टी टू, तो आपका ये पूरा डिवाइड हो गया। तो six thirty six into two into two यहाँ पर कराएंगे तो आपको यहाँ मिलेगा कितना, आपको इसका मिलेगा टू सेवेंटी टू, ठीक है। ये वैल्यू आपकी यहाँ पर आ जाती है किसकी, ये फोर परसेंट, दैट मीन्स हम कह सकते हैं four percent is equal to है वन टू सेवन टू एक साल में। वहां पर वन परसेंट की अगर हम बात करें तो वन परसेंट कितना बनेगा, फोर थ्री जा, फिर आएगा यहाँ पर फोर वन जा, और यहाँ पर मेरे पास होगा थर्टी टू, फोर एट जा थर्टी टू। तो इसी जगह पे हंड्रेड परसेंट की वैल्यू, क्योंकि जो प्रिंसिपल रहा होगा हंड्रेड परसेंट रहा होगा, हंड्रेड परसेंट की वैल्यू आएगी थ्री वन एट और यहाँ पर दो जीरो आ जाएंगे, तो इकतीस हज़ार आठ सौ ऑप्शन नंबर यहाँ पे आपका बी करेक्ट हो जाएगा। देख रहे हो कितना आसान तरीके से क्या अप्रोच हमने यहाँ पर लगाई। फिर से एक बार मैं यहाँ पर रिपीट कर देता हूँ, बड़े ध्यान से समझिएगा क्या किया।
सबसे पहले आपको समझना ये था कि रेट ऑफ इंटरेस्ट आप फोर परसेंट बढ़ा रहे हो तो फोर परसेंट रेट की वजह से पैसा आपको फोर फोर फाइव टू, ये four four five two actually इस इतने टाइम के लिए था, तो इसको हम क्या करेंगे, वन ईयर के लिए निकालेंगे, ठीक है, वन ईयर के लिए निकालेंगे। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, सेवन इंटू यहाँ पर टू, क्योंकि थ्री पॉइंट फाइव से डिवाइड करना था तो अपॉन सेवन और टू पर आ जाएगा। तो यहाँ से वन परसेंट की वैल्यू सॉल्व किया तो कितना आया, वन टू सेवन टू आया, सॉरी इसको यहाँ पर वन परसेंट की जो हमने पूरा यहाँ पे कैलकुलेट किया वो आपका थ्री वन एट आया, तो हंड्रेड परसेंट टोटल आपका प्रिंसिपल होगा वो कितना आ जाएगा, three one eight double zero आ जाएगा। बस आपको ये कैलकुलेशन यहाँ पे करनी, आंसर आएगा। अप्रोच को यहाँ पे समझो, अप्रोच अगर समझ आ जाएगी ना तो कोई क्वेश्चन भी आप करोगे तुरंत आएगा। चलिए next, rupees eight eight double zero becomes rupees twelve thousand at a certain rate of interest in four year. If rate of interest would be three percent more then the find the amount at the end of the seven year. किसी भी एक रेट के सर्टेन रेट से कोई पैसा इतना था एट्टी एट हंड्रेड और ये बारह हज़ार रुपये बन जाता है कितने, चार साल में, ठीक है। चलो इसको कैसे करेंगे, सबसे पहला काम यहाँ पर हम करते हैं कि टोटल आपका बारह हज़ार आठ सौ है, सॉरी बारह हज़ार है। अब ये चार साल में पैसा बना कितना, तो एट्टी एट अगर हम इससे प्रिंसिपल माइनस कर दें तो इंटरेस्ट पता चल जाएगा, जीरो आ जाएगा, जीरो आ जाएगा, यहाँ पर टू आएगा और यहाँ thirty two, three two hundred, thirty two hundred आ रहा है। एक चीज़ यहाँ पे समझिए, फोर ईयर में आपको टोटल कितना मिला, थर्टी टू हंड्रेड। अगर हम बात करें सेवन ईयर में, ये सेवन ईयर के लिए इन्वेस्ट होता तो सेवन ईयर में यही सर्टेन रेट से, सर्टेन रेट से ही तो आपको बत्तीस मिला, तो जो भी रेट रही होगी सेवन ईयर में पैसा कितना हो जाता, फोर एट जा एट सेवन जा फिफ्टी सिक्स, तो आपको यहाँ पर छप्पन सौ रुपये मिल रहे होते सात साल में। अब इफ यहाँ पर कंडीशन लग गई, अगर यही रेट ऑफ इंटरेस्ट जो सर्टेन रेट थी इसी रेट से अगर हम सात साल में जाते तो इतना मिलता, क्योंकि चार साल में इतना मिल रहा है। थ्री परसेंट की रेट एक्स्ट्रा होती तो यहाँ पर क्या हम करते, थ्री परसेंट की जो रेट है वो एक्स्ट्रा यहाँ पर हो गई है, तो थ्री परसेंट की रेट से eighty eight hundred into three upon hundred, total हमारा कितना पैसा बनेगा, थ्री एट जा ट्वेंटी फोर, थ्री एट जा ट्वेंटी फोर, ट्वेंटी सिक्स। अब देखो ये twenty six to sixty four आया, ये तो आपका वन ईयर का इंटरेस्ट होगा थ्री परसेंट पे इतने का, यानी एट्टी एट हंड्रेड का जो आपका थ्री परसेंट है वो वन ईयर में टू सिक्सटी फोर देगा, बट पैसा तो सेवन ईयर के लिए इन्वेस्ट हुआ है। तो यहाँ पर क्या करेंगे हम, टू सिक्सटी फोर इंटू यहाँ पर हम सेवन करेंगे तो आपको कितना, सेवन फोर जा ट्वेंटी एट, सेवन सिक्स जा फोर्टी टू, फोर्टी टू और कैरी का आपका फोर, तो ये कितना बन जाएगा, फोर्टी फोर कैरी फोर होगा, सेवन टू जा फोर्टीन और फोर आपका बनेगा एटीन। इतनी बात ये क्लियर है। तो आपका थ्री परसेंट के रेट से एट्टी एट हंड्रेड का सेवन ईयर में टोटल इंटरेस्ट और इतना आ जाएगा। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, प्लस कर देंगे हम कितना, वन एट फोर एट, तो ये आपका टोटल हो जाएगा एट फोर एट और सिक्स ये फोर हो जाएगा, फाइव वन सिक्स और वन सेवन। टोटल जो इंटरेस्ट मिलेगा वो आपको आफ्टर सेवन ईयर बढ़ी हुई रेट के अकॉर्डिंग सात हज़ार चार सौ अड़तालीस रुपए।
अब उसने पूछा क्या है, सात वर्षों के अंत में मिश्रधन बताइए। मिश्रधन मतलब ये अमाउंट पूछ रहा है। अमाउंट के लिए हमने आपको क्या बोला था, अमाउंट का मतलब है प्रिंसिपल प्लस आपका इंटरेस्ट। तो यहाँ पर अमाउंट निकाल दीजिए और आंसर यहाँ पर करिए। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, ए इज इक्वल टू क्या होगा, ए एक यहाँ पर एट्टी एट हंड्रेड प्लस इंटरेस्ट आपका कितना है सेवन फोर फोर एट, इनको यहाँ पे ऐड करो, ये फोर्टी एट आ जाएगा, दो जीरो है तो यहाँ पर एट और फोर ट्वेल्व आएगा, कैरी वन, एट सेवन फिफ्टीन और वन सिक्सटीन, तो आपका यहाँ पर आंसर बनेगा sixteen two forty eight, sixteen two forty eight option number यहाँ पर थर्ड करेक्ट हो जाएगा। I hope यहाँ पे अच्छे से बात आपको क्लियर हो गई होगी कि कितनी आसान तरीके से यहाँ पर इसको सॉल्व किया है, इसमें किसी को भी कोई डाउट नहीं होना चाहिए, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। Next question, a certain sum of money becomes three times of its itself in fifty year, find the rate of interest. यहाँ पे देखो एक चीज यहाँ पे बहुत अच्छे से समझो, अगर मान लीजिए आपके पास आज दस रुपए हैं और दस रुपए से आपका सौ रुपए बना, यानी दस रुपए से चलो यहाँ पर बीस रुपए बना, तो आप क्या बोलोगे इसको, यही तो बोलोगे आपका पैसा कितना हो गया, डबल हो गया। अब इस डबल में आपको यहाँ समझना है कि जो दस और दस ये आपका प्रिंसिपल है और ये आपका एसआई है जो इंटरेस्ट है दस रुपए है, तो दस रुपए पे दस रुपए का इंटरेस्ट मिला तो बीस हो गया। तो ये जो बीस है डबल होने का मतलब डबल, जैसे आपकी जेब में सौ रुपए हैं और दो सौ हो जाए तो क्या कहोगे, डबल हो गया है, पिछले से ही तो कंपेयर कराओगे और पिछला वाला प्लस उतना ही तब जाके वो डबल होता है। तो जो डबल बोलता है उसमें इंटरेस्ट हाफ होता है और वो हाफ आपका प्रिंसिपल होता है। इतनी बात यहां पर आपको क्लियर हो गई होगी। अब देखो यहां पर ये क्या बोल रहा है, <clears throat> पचास साल में कोई है तीन गुना हो जाता है। ध्यान से समझना, आपके पास एक रुपए था, एक रुपए से आपका तीन गुना का मतलब तीन रुपए हुआ, और ये तीन रुपए हुआ कितने साल में, पचास साल। इतनी बात क्लियर है, बात इतनी समझ आ गई। एक चीज यहां पर देखो, रुपए एक से तीन हुआ तो यहां पचास रुपए, that means यहां पर जो तीन रुपए है इसमें आपका एक रुपए तो प्रिंसिपल होगा, ठीक है, और यहां पे अगर हम बात करें दो, ये आपका यहां पर क्या होगा, ये आपका इंटरेस्ट अमाउंट होगा। तो इंटरेस्ट अमाउंट कितना है, दो रुपए, यानी हम कह सकते हैं फिफ्टी ईयर में हमको मिल रहा है टू रुपीज, तो आपका वन रुपीज कितने ईयर में मिलेगा, वो आपका आएगा यहां पर ट्वेंटी फाइव ईयर में। इतनी बात क्लियर है, यहां पे बात क्लियर है। इसी को थोड़ा सा ब्रेक करके और समझो ताकि और कोई कभी क्वेश्चन आए तो आपको अच्छे से मिल जाए। ट्वेंटी फाइव ईयर में एक रुपए मिला मतलब डबल, एक रुपए से एक रुपए और मिला, दो रुपए हो गया। ये वाली वैल्यू कितने ईयर में हुई होगी, ट्वेंटी फाइव ईयर में, और यहाँ पर एक रुपए मिला होगा। अगेन यहाँ से आगे जाओगे ट्वेंटी फाइव ईयर के लिए, अगेन आपको यहाँ पर एक रुपए मिलेगा तो ये प्लस हो जाएगा, यहाँ भी ये प्लस हुआ, वन में प्लस वन हुआ टू, टू में प्लस वन होगा तो थ्री। ओवरऑल आप देख रहे होंगे तो आपको ये फिफ्टी ईयर लगेंगे कि नहीं लगेंगे, क्योंकि ट्वेंटी फाइव ईयर में एक रुपए, अगेन ट्वेंटी फाइव ईयर में एक रुपए। अब यहाँ पे आ जाते हैं ठीक है, अब यहाँ पे आपको रेट पूछ रहा है। रेट में देखो एक चीज़ आपको यहाँ पर पता है, प्रिंसिपल पता है कितना है, वन रुपीज़ है, ठीक है। रेट आर हमको यहाँ पर निकालना है, टी टाइम आपको पता है, टाइम आपको पता कितना है, ट्वेंटी फाइव ईयर, यहाँ पर क्वेश्चन मार्क लगा देते हैं। और फिर मैं बात करता हूँ एस I, S I यहाँ पर कितना है, एक रुपये आपका आ रहा है पच्चीस साल में। यही चीज़ें हमने स्टार्टिंग में बताई थी, आप यहाँ से ये करके डायरेक्ट आंसर निकाल सकते हो। इससे बेहतर भी एक तरीका और बताते हैं आपको, पहले इसको यहाँ पे अच्छे से समझ लो कि आंसर यही आएगा। तो देखो यहाँ पे हम अभी लगाएंगे ये फॉर्मूला वाला, तो फॉर्मूले वाले में यहाँ पर देखो पी, पी आपका कितना है वन, आर, आर कितना है नहीं पता, हमें निकालना है। टी, टी आपको यहाँ पर दिया गया twenty five upon hundred, S I कितना है एक रुपये। तो यहाँ पर आर निकालेंगे, आर इज इक्वल टू क्या होगा, ये हंड्रेड का मल्टीप्लाई हो जाएगा हंड्रेड, हंड्रेड इंटू वन करोगे हंड्रेड ही रहेगा, अपॉन में आएगा आपका वन इंटू ट्वेंटी फाइव, मतलब ये ट्वेंटी फाइव आएगा, और आर यहाँ से कितना आ जाएगा, आर आ जाएगा ट्वेंटी फाइव फोर जा हंड्रेड, फोर परसेंट आएगा। यही आपका फाइनल यहाँ पे आंसर हो जाएगा। तो आप देख रहे हो ये अभी आपको जो इतना यहाँ पे करना पड़ा ये भी हम नहीं करने देंगे, इसके लिए भी आपको यहाँ पे शॉर्टकट बता देते हैं। और ये शॉर्टकट तभी आपको यहाँ पर पता चलेंगे जो मैंने परसेंटेज में जो आपको पार्ट बताया था कि जैसे मान लीजिए वन बाई टू, अगर वन बाई टू है तो ये कितना होता है फिफ्टी परसेंट के, ठीक है। वन बाई टेन की अगर हम बात करें तो ये कितने के होता है टेन परसेंट के। इसी जगह पे मैं वन बाई एट की बात करूं तो ये कितने के बराबर होता है ट्वेल्व पॉइंट फाइव परसेंट के। अगर ये वाली वैल्यूज आपको पता है ना तो ही आप यहाँ पर जल्दी शॉर्टकट लगा पाओगे, एप्लीकेबल कर पाओगे, अदरवाइज यहाँ पर नहीं कर पाओगे। क्लियर है इतनी बात? क्या है इसमें, हमेशा आपकी यहाँ पे अप्रोच ये होनी चाहिए, आपको हमेशा फाइंड आउट करना है कि पैसा डबल कितने साल में हो रहा है। ट्रिपल हो रहा था फिफ्टी में, बट यहाँ पे जो अप्रोच लगानी है वो ये लगानी है डबल पैसा कितने साल में हुआ। तो देखो एक रुपए से दो रुपए हुआ कितने, ट्वेंटी फाइव ईयर में। तो जो ट्वेंटी फाइव आपका है तो इसको यहाँ पर बना दो कितना, जो आपका ये बनेगा twenty five percent, twenty five percent, या इसको ऐसे कर लो कि जो ट्वेंटी फाइव है इसको वन ट्वेंटी फाइव कर दो, वन अपॉइंट ट्वेंटी फाइव करोगे तो ये किसके बराबर होगा, फोर परसेंट के होगा। ठीक है, इतनी बात क्लियर है। इसी जगह अगर मैं बात करता कि कोई पैसा है पाँच, पाँच साल में डबल हो जाता है, तो इसको लिखते हैं हम वन बाई फाइव, और one by five is equal to होता कितना, रेट ऑफ इंटरेस्ट होनी चाहिए कितनी, ट्वेंटी फाइव परसेंट की रेट। इतनी बात क्लियर। और रेट अगर ट्वेंटी फाइव परसेंट दी गई है तो पैसा कितने साल में डबल हो जाएगा, तो आपका पाँच साल में डबल हो जाएगा। रेट आपको गिवन है चार परसेंट, पैसा कितने साल में डबल होगा, पच्चीस साल में डबल होगा, क्योंकि इनका जो मल्टीप्लाई है वो हंड्रेड होना चाहिए, ये ध्यान रखना। Twenty five into four, five into twenty. अब इसी जगह पे अगर मैं यहाँ पे जो अभी बोल रहा था कि वन बाई एट है, ठीक है, वन बाई आठ साल है, आठ साल में पैसा डबल हो रहा है तो one by eight is equal to कितना होता है, twelve, twelve point eight, twelve point five होता है, ठीक है। और ट्वेल्व पॉइंट फाइव इंटू एट कराओगे इसका भी आपको हंड्रेड मिलेगा। डबल का मतलब है हंड्रेड परसेंट कोई चीज़ थी, हंड्रेड हमको और मिल गई है, तो ये चीज़ यहाँ पर डबल हो गई। इतनी बात क्लियर। जो भी प्रिंसिपल होता है अपने आप में हंड्रेड परसेंट होता है, हंड्रेड परसेंट और आ जाए तो वही तो आपका डबल होता है।
इतनी बात क्लियर है कि नहीं? तो हमको यहाँ पर इन चीज़ों से बचना है, जो अभी हमने यहाँ पर आपको राइट साइड में ये करके दिखाया कि सबसे पहले हमने ये चीज़ समझी, फिर कैलकुलेट करके तब फोर आया। अगर आपका ये ट्वेंटी फाइव में डबल आ गया, डबल वाला, बस इसको डिवाइड कर दो, आंसर आएगा फोर परसेंट। One by twenty five होता है पार्ट फोर परसेंट। क्लियर है बात अच्छे से? नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे अच्छे से समझो। कोई भी आपका सम है वो आपका फाइव ईयर में थ्री टाइम्स हो जाता है। ध्यान से समझना, एक रुपये था, एक रुपये से तीन गुना हो जाता है कितने साल में? फाइव ईयर में। इतनी बात यहाँ पर क्लियर है अच्छे से? तो ये तो आपका यहाँ पर फाइव ईयर में आपका तीन गुना हो जाता है। अब कह रहा है समान ब्याज दर पर यह धनराशि स्वयं का पांच गुना कितने वर्ष में होगी। अब यहाँ पे ध्यान से समझना, अगर एक रुपए से तीन रुपए हो रहा है, इसको आपने यहाँ पर मैंने जो ब्रेक करने सिखाया था उसको यहाँ पे समझना, डबल कितने साल में हो रहा है। एक रुपए से आपको दो रुपए बनाना होगा तो यहाँ पर एक रुपए मिलेगा, तो यहाँ पर आपको कितना टू पॉइंट फाइव ईयर लगे होंगे। अगेन यहाँ से आप गए होंगे तो यहाँ पर ये प्लस वन रुपीज़ हुआ, यहाँ भी प्लस वन रुपीज़ होगा, यहाँ भी आपका टू पॉइंट फाइव ईयर लगेगा, ठीक है, ये ईयर था। तो अब यहाँ पर वैल्यू कितनी हो जाएगी, दो से तीन हो जाएगी। एक चीज यहाँ पे बात समझ आ गई है कि आपका जो पैसा डबल हो रहा है, यानी एक रुपए आपको जो डबल होने का मतलब एक रुपए, एक रुपए जो मिल रहा है वो कितने साल में मिल रहा है, ढाई साल में। और पांच गुने का यहाँ पर मतलब क्या होगा, फाइव टाइम्स का मतलब है आपका एक रुपए है और पांच रुपए हो गया, दैट मीन्स आपको इंटरेस्ट कितना मिलना चाहिए, फोर रुपीज। इतनी बात क्लियर है। यहां से आप ये चीज देखो, आपको एक रुपए मिल रहा है कितना, ढाई साल में, तो आपको यहाँ पर चार रुपए मिलेंगे कितना, अगर मैं बोलूँ वन इज इक्वल टू है, एक रुपये मिल रहा है टू पॉइंट फाइव ईयर में, तो चार रुपये तो हमको चाहिए पाँच गुना होने के लिए, चार रुपये फोर वाली वैल्यू कितनी हो जाएगी, टेन ईयर। यही आपका यहाँ पर आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा। अच्छे से बात क्लियर समझ में आ गई होगी। चलिए नेक्स्ट है यहाँ पर, a sum of money becomes nine times of itself in eleven year at simple interest, in what time it will becomes thirty three times of itself at the same rate of interest. चलिए जो अभी तक बताते चले आए ध्यान से उसी चीज को बहुत गौर से यहाँ पे समझिएगा। आपका नाइन टाइम्स हो रहा है, एक रुपए से पैसा हुआ कितना, नौ रुपए, और नौ रुपए होने में कितने रुपए, कितने टाइम लगा यहाँ पर, इलेवन ईयर, ठीक है। अब आपको यहाँ पर पूछ रहा है थर्टी थ्री, तैंतीस गुना, तैंतीस गुना होने में कितना टाइम लगेगा, ठीक है। अब देखो इस नौ रुपए में क्या होगा आपका, यहाँ पे आपका आठ रुपए, आठ रुपए आएगा, यहाँ पे क्या होगा एक रुपए तो आपका ये यही होगा, आठ रुपए आपका इंटरेस्ट होगा, ये आपका प्रिंसिपल है, दैट मीन्स एस आई आपका कितना आठ है। एक चीज समझो, अब इसको यहाँ पे हमको क्या करना है, डबल करना है या कुछ और करना है, हमको एक तरीके से ये बोल लो कि आठ रुपए ऐसा ही मिल रहा है, ध्यान से समझिएगा, मेरे को आठ रुपये यहाँ पर मिला। अब वो थर्टी थ्री टाइम्स बोल रहा है, जिसको हम यहाँ पर थर्टी थ्री टाइम्स के लिए मतलब थर्टी थ्री रुपये। अब जब नौ रुपये था उसमें एक प्रिंसिपल था, आठ रुपये एस आई था, तो यहाँ भी क्या होगा, एक तो आपका प्रिंसिपल ही होगा और यहाँ पे आपके बत्तीस रुपए होंगे जो कि आपका यहाँ पर क्या होगा, एस आई होगा। इतनी बात अच्छे से आपको यहाँ पर समझ आई कि नहीं आई? अब बत्तीस रुपए आपके यहाँ पर ये है और यहाँ पर आपको आठ रुपए एस आई मिल रहा था। एस आई यहाँ पर कितना है, इंटू फोर है, चार गुना है, तो आपका जो टाइम है ये भी यहाँ पर हो जाएगा कितना, फोर टाइम्स। तो इलेवन इंटू फोर करोगे तो आपके पास आंसर आ जाएगा forty four year, option number C यहाँ पे करेक्ट होगा। तो अप्रोच को यहाँ पे समझो, कौन सी अप्रोच कहाँ पर हम कैसे लगा रहे हैं, क्या बोल रहा है और क्या हमें करना है। बहुत अच्छे से बात समझ आई होगी। तो वही चीज़ मैंने स्टार्टिंग बोली कि प्रिंसिपल इसमें एक जरूर होता है, ये मत सोच लेना कि पूरा नौ गुना है, आठ गुना है, पाँच गुना है, इतना टाइम्स है, वो सारा का सारा एस आई है। एस आई उतना नहीं होता है, उसमें प्रिंसिपल होता है। प्रिंसिपल यहाँ पर एक लिया तो एक तो प्रिंसिपल आठ एस आई, तो थर्टी थ्री टाइम्स में वन आपका होगा प्रिंसिपल और यहाँ पे थर्टी टू होगा एस आई. क्लियर है? ये जो आठ एस आई इलेवन ईयर ईयर में है तो थर्टी टू मतलब उसका फोर टाइम है, फोर्टी फोर, यहाँ पर टाइम भी फोर, फोर टाइम्स हो जाएगा। चलिए next, if a sum of money amount rupees 2502 in 3 years and 3087 in 5.5 year at the same rate of interest per annum, then the rate of simple interest is। तो देखो यहाँ पर आपको गिवन है, इसने दे रखा है कि थ्री ईयर में कोई पैसा, थ्री ईयर में कोई पैसा कितना होता है 2502, और यही पैसा 5.5 ईयर में हो जाता है कितना, 3087। ये बात इतनी क्लियर है। अब देखो यहाँ पर आपको एक चीज़ ये क्लियर हो रही होगी कि देखो मेरे जो ईयर में गैप है, तो ईयर में हमारे पास टोटल गैप कितना यहाँ पर है, ईयर में आपके पास गैप है 2.5 का, ठीक है। यहाँ पे अगर हम देखें तो ईयर में मेरे पास जो गैप आएगा वो आएगा 2.5 ईयर, और यहाँ पे जो इंटरेस्ट में जो डिफरेंस आएगा वो आपका डिफरेंस यहाँ पर कितना आ जाएगा, इसको हम यहाँ पर माइनस करेंगे, माइनस यहाँ से हम कर, कर लीजिएगा, तो माइनस करने पे आपका यहाँ पर कितना बन जाएगा, सेवन से टू जाएगा, फाइव आ जाएगा। अब यहाँ पर एट का एट ही रहेगा, ठीक है। उसके बाद यहाँ थर्टी से ट्वेंटी फाइव जाएगा तो फाइव आएगा। कहने का मतलब टू पॉइंट फाइव ईयर में हमको अगर इंटरेस्ट इतना मिल रहा है, बहुत ध्यान से समझना, टू पॉइंट फाइव ईयर में इंटरेस्ट हमको मिला फाइव एट्टी फाइव, तो थ्री ईयर में इंटरेस्ट कितना मिलेगा, थ्री ईयर की अगर हम बात करें तो ये हो जाएगा five eighty five into three upon में टू पॉइंट फाइव है, इसको हम पूरा ट्वेंटी फाइव रखेंगे और ऊपर एक ज़ीरो इंक्रीज कर देंगे, ठीक है। अब जरा इसको ट्वेंटी फाइव से डिवाइड इसको कर लो, देखो वैल्यू कितनी आती है, ट्वेंटी फाइव टू जा फिफ्टी, बचेगा कितना, एट एट्टी फाइव होगा, ट्वेंटी फाइव थ्री जा सेवेंटी फाइव बचेगा टेन हंड्रेड होगा, ट्वेंटी फाइव फोर जा, और थ्री का मल्टीपल यहाँ पर करेंगे, थ्री फोर जा ट्वेल्व, थ्री थ्री जा नाइन और वन टेन, थ्री टू जा सिक्स और वन सेवन। तो सेवन जीरो टू ये आपका एस आई है, कितने ईयर में, थ्री ईयर में। इतनी बात क्लियर है। थ्री ईयर में इतना एस आई है तो जो अमाउंट ये आपका बना था, ये अमाउंट ही तो था, ये अमाउंट ही तो आपका थ्री ईयर में था। अमाउंट में क्या होता है आपका प्रिंसिपल प्लस इंटरेस्ट, ये इज इक्वल टू हो जाएगा किसके, ये हो जाएगा टू फाइव जीरो टू के, ठीक है। अब प्रिंसिपल मुझे यहाँ पर फाइंड आउट करना है या हमें वो करना है, तो पहले यहाँ पर हमें प्रिंसिपल पता होना चाहिए तभी हम वो निकाल पाएंगे। तो यहाँ पर P is equals to आपके पास क्या हो जाएगा, <clears throat> यहाँ पर P is equals to, sorry P plus interest आपके पास है seven zero two is equal to two five zero two. अब यहाँ से P is equal to कितना आएगा, seven hundred, seven zero two minus होगा, यहाँ से कितना आएगा अट्ठारह सौ। प्रिंसिपल आपका ये है और एस आई आपका ये है, तो रेट ऑफ इंटरेस्ट निकालने के लिए मेरे पास क्या होगा, एस आई ये, प्रिंसिपल ये है, ठीक है, टाइम आपके पास थ्री है ही है। अब यहाँ पर हम क्या करेंगे, इसको प्रॉपर तरीके से यहाँ पर सॉल्व कर लो, P R T upon hundred, P है आपका एटीन हंड्रेड इंटू आर हमको फाइंड करना है, इंटू टाइम थ्री ईयर है, अपॉन हंड्रेड हो जाएगा, इज इक्वल्स टू है कितना सेवन जीरो टू, ठीक है। आर इज इक्वल टू कितना हो जाएगा seven zero two into hundred, divide में आपके पास आ जाएगा एटीन हंड्रेड इंटू थ्री, तो जीरो से जीरो ये कैंसिल कर दो, ये हंड्रेड चला गया। थ्री से डिवाइड इसको कर दीजिए, थ्री टू जा सिक्स, थ्री थ्री जा नाइन, थ्री फोर जा ट्वेल्व, एटीन से डिवाइड करेंगे तो एटीन वन जा एटीन, आपके पास यहाँ बचेगा फाइव, फिफ्टी फोर, एटीन थ्री जा फिफ्टी फोर, आपका जो आंसर बनेगा वो होगा थर्टीन परसेंट, ऑप्शन नंबर यहाँ पे बी करेक्ट हो जाएगा। क्लियर है अच्छे से बात, थोड़ा सा यहाँ पे कैलकुलेटिव हो गया तो आप और इसमें देखिएगा किस तरीके से और कैलकुलेशन बचा सकते हो, बाकी हम आंसर यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा थर्टीन परसेंट। क्लियर, इसमें किसी को कोई डाउट यहाँ पर नहीं होना चाहिए। तो आई होप आपने बहुत अच्छे से इसको यहाँ पे समझ लिया होगा। अगर आपको ये वीडियो बहुत अच्छे से समझ आया है तो प्लीज प्लीज चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा और दोस्तों को भी अपना शेयर कीजिएगा। जो भी कोई प्रिपरेशन कर रहे हैं तो उनके साथ आप प्रिपरेशन करिए, अपना कंपटीशन लेवल आपस में चेक करिए, डिस्कस करिए। नहीं कोई चीज़ आती है तो nine eight zero seven six seven four three four three इस नंबर पर आप मुझे व्हाट्सएप डायरेक्ट कर सकते हो। कोई भी क्वेश्चन है हम उसका आपको सॉल्यूशन यहाँ पर दे देंगे। क्लियर? तो इसी के साथ हम आपसे यहाँ पर मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में। तब तक के लिए bye bye, take care, thank you.